हमको question दिया है use Uler's theorem on homogeneous function 2 so that if u equal to 10 inverse y by x then x day u by del x plus y day u by del y equal to 0 ठीक है तो दिया है हमको u equal to 10 inverse y by x दे रख गाए ठीक है तो करते हैं 10 inverse को left में लाते हैं तो क्या बन जाएगा 10 u कितने की बराबर y by x की बराबर बन जाएगा अब देखो उपर power 1 नीचे power 1 power same है मतलब homogeneous function हो गया ठीक है अगर आव ऐसा कुछ रहता कि x square plus y square आपार x plus y फिर भी homogeneous होता है कि उपर power 2 उपर power 2 उपर power 2 उपर power same x का power 1 y का power 1 नीचे भी power same लेकिन यहां पर सिफ y by x है तो कोई देख कर नहीं उपर power 1 नीचे power 1 आराम से वह homogeneous function हो गया तो हम क्या बोलेंगे लेट मान लेते हैं कुछ भी है जो क्या 10 u के बराबर है और 10 u के बराबर है y by x के बराबर है फिर क्या करते हैं बोल देते हैं कि हमारा here बी इज अ होमोजीनियस function है और यक्स और वाई के रम में question चल ला है और डिगरी के से बता चलेगा ऊपर का power माइनस नीचे का power मतलब क्या 1-1 जीरो मतलब क्या यह जीरो डिगरी का होमोजीनियस function है तो हम कह जानते है according to according to एक्स डेवी बाइडल एक्स क्योंकि यहां पर भी के तंब कर रहे हैं यहां से निकलेगा यहां से निकलेगा यूज इकवल टू टैनियू है इसको एक बार यका के रिटेट में करो दे यूबाइड यलक्स कितना आएगा वाई कितना आएगा सेक इस्कॉायर यूद्ध कर तो आपको फाणरेट मिल जागा तो यह लाइगा तो यह लाइगा तो कि यह सकुआयर जागा सेक स्क्वाइर यू सेक स्क्वाइर यू सेक स्क्वाइर यू दे यू अपान डेल वाइट में कितना है जीरो है अब सेक स्क्वाइर को कॉमन करके राइट में डिवाइट कर दो तो जीरो अपान सेक स्क्वाइर मतलब जीरो अपान संतिंग मतलब जीरो ही लिखा हुआ है तो